हेलो दोस्तों, welcome all. हाँ दोस्तों, फर्स्ट सेशन में हमने कंप्लीट किया MP NHM staff nurse का जो आपका एग्जाम होने वाला है उसका जो थर्टी परसेंट syllabus है उसका फर्स्ट सेशन हमने कंप्लीट किया। इस सेशन में हम आगे के कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं जो प्रीवियस ईयर्स में आए हैं, ताकि उससे आपको आइडिया मिल जाए, उसके रिवीजन से आपको क्लिक हो जाए कैसे क्वेश्चंस आने वाले हैं। बहुत बार यही क्वेश्चंस रिपीट हो जाते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक देखें ताकि आपका रिवीजन कंप्लीट हो जाए एंड आपके सिलेक्शन होने की प्रोबेबिलिटी बढ़ जाए। बहुत ज़्यादा वैकेंसीज है दोस्तों, पाँच हज़ार से ज़्यादा वैकेंसीज हैं एंड कंपटीशन भी बहुत ज़्यादा है, तो आप अपनी प्रिपरेशन जारी रखें। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड बेल आइकन दबाएँ ताकि आगे की अपडेट्स आपको मिलती रहे। तो अपना सफ़र आगे बढ़ाते हैं। जैसे कि मैंने बोला था आपको थर्टी परसेंट syllabus हम तीन दिन में कवर करेंगे। तो ये सेकंड वीडियो में हम आगे के क्वेश्चंस देखते हैं जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्रीवियस ईयर्स में आए हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, when day light hour are increase the rate of photosynthesis. जब दिन का उजाला घंटे बढ़ जाते हैं, जैसे जैसे जो गर्मी का समय होता है उसमें दिन के उजाले बढ़ के घंटे बढ़ जाते हैं, तो उस टाइम फोटोसिंथेसिस क्या होता है वो बढ़ जाता है दोस्तों, फोटोसिंथेसिस बढ़ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, the author of the book Ratnavali is. Ratnavali पुस्तक के लेखक कौन है? बहुत इंपॉर्टेंट GK का क्वेश्चन है, बहुत सारे एग्जाम्स में आता है एंड प्रीवियस एनएचएम के एग्जाम्स में भी आया है। तो दोस्तों इसको याद रखना, हर्षवर्धन जो है वो रत्नावली बुक के ऑथर है। हर्षवर्धन जी जो है वो रत्नावली बुक के ऑथर है। नेक्स्ट दोस्तों देख लेते हैं, the object of Sangam Yojana is. जो संगम योजना है उसका क्या उद्देश्य है? To ensure welfare of handicap. ये आपका हेल्थ हेल्थ डिपार्टमेंट से रिलेटेड है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। तो विकलांगों का कल्याण सुनिश्चित करना ही संगम योजना का अर्थ है। सी एच ओ का जो एग्जाम सत्ताईस जून को हुआ था उसमें भी ऐसे क्वेश्चंस आए थे। तो दोस्तों विकलांगों का कल्याण सुनिश्चित करना क्या है, संगम योजना का उद्देश्य है। नेक्स्ट दोस्तों देख लेते हैं, in basketball how many players are there in each side. Basketball के खेल में प्रत्येक क्षेत्र में कितने सदस्य होते हैं? तो फाइव मेंबर्स होते हैं। बास्केटबॉल के खेल में प्रत्येक क्षेत्र में पाँच सदस्य होते हैं। The next question हमारे पास है, the mirror use by E N T. ये साइंस का क्वेश्चन है दोस्तों, फिजिक्स का क्वेश्चन है। ई एन टी विशेषज्ञों द्वारा उपयोग किया गया जो दर्पण है वो क्या है? वो कॉन्केव मिरर है। तो दो तरह के मिरर होते हैं, एक होता है हमारा कॉन्केव मिरर और एक होता है हमारा कॉन्वेक्स मिरर। तो जो ई एन टी जो ई एन टी होते हैं, विशेषज्ञ होते हैं, वो कौन सा दर्पण यूज़ करते हैं? वो यूज़ करते हैं अवतल दर्पण, अवतल दर्पण। नेक्स्ट दोस्तों देख लेते हैं, operation Cactus is the name given to Indian military intervention in. तो ऑपरेशन कैक्टस कहाँ, कौन से मिशन को नाम दिया गया था ऑपरेशन कैक्टस? वो मालदीव्स में जो मिशन हुआ था उस उस मिशन को नाम दिया था ऑपरेशन कैक्टस। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास दोस्तों, अजलान शाह कप किस खेल से एसोसिएटेड है? अजलान शाह कप किस खेल से संबंधित है? तो hockey. Azlan Shah cup hockey से संबंधित है, आपको ये याद रखना है। नेक्स्ट दोस्तों देख लेते हैं, in India the plateau of Malwa. In India the plateau of Malwa is an example of महाद्वीपीय पठार, कॉन्टिनेंटल प्लेट्यू। जो हमारे मालवा रीजन पे जो पठार है वो किसका उदाहरण है? ये कॉन्टिनेंटल प्लेट्यू का है। दोस्तों ये एमपी का थोड़ा सा GK है, इसलिए ये एमपी के GK के GK का पार्ट है, तो ये आपको याद रखना है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Next question, blood clotting will not occur in absence of, किस किस आ, किसके अभाव से ब्लड क्लॉटिंग नहीं होती? तो जो कैल्शियम है, कैल्शियम का अभाव हो जाएगा तो आपका ब्लड क्लॉटिंग नहीं होगी, कैल्शियम के अभाव के कारण आपकी ब्लड क्लॉटिंग नहीं होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, which of the following cause poliomyelitis, निम्न में से किसके कारण पोलियोमाइलाइटिस होता है? तो इसका आंसर है एंटेरोवायरस। एंटेरोवायरस के कारण आपका क्या होता है? पोलियोमाइलाइटिस होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है दोस्तों, which which one of the following do not take part in election of president. जो हमारा प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया होते हैं उनके इलेक्शन में कौन पार्टिसिपेट नहीं करता? तो नॉमिनेटेड मेंबर ऑफ राज्यसभा। दोस्तों एक होता है इलेक्टेड मेंबर, इलेक्टेड मेंबर मतलब उनका वो इलेक्ट हो गए हैं, और एक होता है नॉमिनेटेड मेंबर। नॉमिनेटेड मेंबर होते हैं जिन्होंने नॉमिनेशन फाइल किया है राज्यसभा के लिए, बट उनका सिलेक्शन नहीं हुआ, वो इलेक्ट नहीं हुए, तो नॉमिनेशन मेंबर का कोई रोल नहीं होता है प्रेसिडेंट के इलेक्शन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास दोस्तों, the number of pairs of spinal nerves in man is, तो मनुष्य के मनुष्य के मेरु तंत्रिकोण में जोड़ों की संख्या कितनी होती है? तो थर्टी थर्टी वन हमारे पास क्या होते हैं, पेयर्स ऑफ स्पाइनल नर्व्स होती है मैन के शरीर में। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों देख लेते हैं हम। तो दोस्तों नेक्स्ट एक पूछा गया है कि मृच्छकटिका किसके द्वारा लिखी गई है? ये आपका GK का क्वेश्चन है। तो मृच्छकटिका शूद्रका के द्वारा लिखी हुई है। दोस्तों ये प्रीवियस ईयर में आए हुए क्वेश्चन है वेरियस नर्सिंग एग्जाम्स में, तो आपको ये क्वेश्चंस अच्छे से रिवाइज कर लेना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, the mean distance from the sun to earth is called, सूर्य से पृथ्वी की औसत दूरी कहलाती है। सूर्य से पृथ्वी की औसत दूरी कहलाती है एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट, खगोलीय इकाई। क्या बोलते हैं दोस्तों हिंदी में उसको? खगोलीय इकाई, astronomical unit. The mean distance from the sun to the earth is called astronomical unit. सूर्य से पृथ्वी की औसतन दूरी क्या कहलाती है? खगोलीय इकाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, chemically fats and oils are, रासायनिक रूप से वसा और तेल है। तो ये है दोस्तों हमारे पास ट्राइस्टर्स। क्या है दोस्तों? ट्राइस्टर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, हमारे पास है which protein occur abundantly in egg. Egg में कौन सा प्रोटीन, अंडे में कौन सा प्रोटीन प्रचुर मात्रा में पाया जाता है? तो एल्बिन, एल्ब्यूमिन। कौन सा प्रोटीन है दोस्तों? एल्ब्यूमिन। एल्ब्यूमिन प्रोटीन अंडे में प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, N I C, N I C जो है N full form of N I C है नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर। एनआईसी का फुल फॉर्म है नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर। एनआईसी का फुल फॉर्म है दोस्तों national informatics centre. Next question है doldrum is a zone of. Doldrum किसका क्षेत्र है? तो इंटरट्रॉपिकल कन्वर्जेंस, अंतर साम, सामयिक अभिसरण का क्षेत्र है। डोल्ड्रम किसका जोन है दोस्तों? Intertropical convergence. नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, if a panchayat is dissolved elections are to be held within one month. दोस्तों ये थोड़ा सा पॉलिटिकल साइंस का क्वेश्चन आ गया। यदि कोई पंचायत भंग हो जाती है तो एक महीने के अंदर उसका चुनाव होता है। If a panchayat is dissolve then election are to be held within one month. एक मंथ, एक महीने के अंदर उसका चुनाव होता है। लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, who found the Brahmo Samaj. Brahma Samaj, Brahma Samaj की स्थापना किसने की थी? तो ब्रह्म समाज की स्थापना राजा राम मोहन राय ने की थी। ये आपका GK का क्वेश्चन है। राजा राम मोहन रॉय ने ब्रह्म समाज की स्थापना की थी। तो दोस्तों ये थे नेक्स्ट आपके 20 क्वेश्चन, टॉप 20 क्वेश्चन जो प्रीवियस एग्जाम्स में आए हैं GK एंड अपना करंट अफेयर से एंड आपका हेल्थ डिपार्टमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन। तो दोस्तों ये हमने नेक्स्ट सेशन का कंटिन्यू किया। अगले के सेशंस में और ज़्यादा क्वेश्चन हम लाएंगे एंड रिवीजन आपका कंप्लीट करेंगे। तो आप अपनी प्रिपरेशन जारी रखें। इनमें कुछ डाउट आता है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। एंड यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड बेल आइकन दबाएं ताकि आगे की अपडेट्स आपको मिलती रहे। दोस्तों आप अपनी तैयारी जारी रखें and have a good luck.